तो दो कैसे हैं आप लोग तो चले स्टार्ट करते हैं आज का लेक्षर और आज मैं आपको करवाने वाला हूं 31-year-old के units और measurement के question कराने वाला है units और measurement के question है वो actually 2020 में दो question आ गया था इस unit से ठीक है आप देखो कितना आसान है और कितना कम पढ़ के आपको 2 question मिल जाता है ठीक है तो जो major topic है इस unit के वो 4 major topic है अगर आप उनको कर लेते हो तो आपके question मिल जाते है पहला major topic है screw goals और इससे question कई वार आया एरर analysis significant figure और साथ-साथ dimensional analysis ठीक है यह अगर topic आपके clear है तो आपके question हो जाएंगे ठीक है चलो तो यह जो यह जो question है वो basically screw goals का है ठीक है अगर आप screw goals नहीं पड़े हो तो यह question आपसे होगा ही नहीं यार ठीक है समझेरो ना जब आप theory नहीं पड़े हो तो आप से कहा होगा ज्यादा तर इस्कूल और college में इस्कूल और coaching में यह topic छोड़वा दिया जाता है और और question वहीं से आता है ठीक है चलो तो यह screw goals काता है list count दिया हुआ list count कितना point zero one list count होता है किसी भी device के लिए list count minimum measurement होता है minimum measurement इतना है और number of division number of division circular scale पे number of division वह 50 दिया हुआ तो पीच का direct formula होता है पीच का फार्मूला होता है नंबर आप डिवीजन नंबर आप डिवीजन multiplied by list count मतलब 50 multiplied by point one मतलब point five meter है ना देखो कितना असान question था ठीक है यह हो गया second मतलब बहुत जल्देगर formula याद है सही सही तुम्हारा दिमाग काम कर रहा पढ़ गया हो फार्मूला याद है तो तुम देखो कितना आसानी से कर सकते हो चार नंबर यहां मिल गए ठीक है चलो कर सकते हैं मेड़ कर सकते हैं k